एसी सरकार है एसी निकमी सरकार है जो पाईश्टाइर वोट्रן मैस कर रहे थे हैं अंडलगर से बीजेपी के विधायक गुपाल खंडेलवाल ने ये दावा किया है कि जब गहलोत की सरकार संकट में थी तब ये हेलिकॉप्टर में बैठ कर सरकार को बचाने के लिए गये थे मंच से सारवजनिक तौर पर बीजेपी विधायक ने ये बयान दे कर सियासी हलकों में संसनी पैदा कर दी है गुपाल खंडेलवाल को प्रदेश की राजनिती में वसुंद्रा राजे के खेमे का नेता माना जाता है बीजेपी के विधायक गुपाल खंडेलवाल ने कहा है कि वो अपने साथ जिले के दो और विधायकों को लेकर हेलिकॉप्टर से गये थे ताकि गहलोत की सरकार बचाई जा सके मानडल कर से बीजेपी के विधायक गुपाल खंडेलवाल के इस बयान ने अब सब को हैरत में डाल दिया है काना फूसी तो इस बात को लेकर भी हो रही है कि कही अंदर खाने वसंद्रा और गहलोत की मिली भगत तो नहीं है तरह को पता नहीं कुरोनाकार नहीं था तो तुमारी सरकार जा रही थी उसको पचाणे लेके दरसल भीलवाडा में प्रशासन गाऊं के संध कारेकरम चल रहा था इसमें बीजेपी के विधायक गुपाल खंडेलवाल भी पहुँचे थे तब ही वहां मौझूद परधान सतीश जोशी ने उन्हें टोकते हुए कहा कि आप भी तो हिलिकाप्टर में बैठ कर गए थे जिसका जवाब देते हुए खंडेलवाल ने अपनी ही पोलपटी जनता के सामने खोल डाली पहले भी खंडेलवाल समेथ तीन विधायकों के जैपूर से हलिकाप्टर से जाने की बात सामने आई थी तब इस मामले को बीजेपी नेताओं ने अपनी बयानबाजियों से दबा दिया था लेकिन अब जब बीजेपी के विधायक गोपाल खंडेलवाल इस बात की पुष्टी कर रहे हैं कि उन्होंने गहलोत सरकार को बचाने में मदद की थी तो अब ये बात सबको पता चल चुकी है काफी वक्त से आरलपी चीफ हनुमान बेनिवाल ये बात खुले आम कहते आ रहे हैं कि राजस्थान में गहलोत और वसुंधरा में मिली भगत है लेकिन इस बात का परमार सामने नहीं आ पा रहा था लेकिन अब जब राजे के खेमे के विधायक नहीं गहलोत सरकार बचाने की बात कह दी है तो अब आरलपी को एक नया मुद्दा मिल गया है जिसे दो सीचों पर हो रहे विधान सबा के उप्चुराओं में बेनिवाल जरूर उठाएंगे खंडिलवाल के इस बयान से कॉंग्रिस और बीजेपी दोनों ही दलों में खामोशी है क्योंकि अब ये बात किसी को समझ में नहीं आ रही कि नेता जी के इस बयान से हुए डैमेज को कंट्रोल कैसे करें राजस्थान तक के लिए भीलवाला से प्रमूत दिवारी की रिपोर्ट